So hello and welcome to technovimal YouTube channel. I am a fourth student of Mahatma Phule Krishi Vidyapeeth RAHURI. आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Dairy technology कोर्स के बारे में। और मेरा जहाँ तक मानना है भाई, जितने भी आपके अदर कोर्सेज हैं agriculture में, जो आपका agriculture Btech agriculture में हो गया, चाहे आपका बीएससी इन agriculture हो गया, चाहे फॉरेस्ट्री हो गया, फिशरीज हो गया या बायोटेक्नोलॉजी हो गया, सभी में ये आपका one of the best course मान सकते हैं। अगर आप Dairy technology से अपना यूजी कर लेते हैं किसी टॉप के यूनिवर्सिटी से, टॉप के जो ICAR के कॉलेजेस हैं वहाँ से, तो आपको भाई अच्छा खासा पैकेज लग सकता है। आपको जो अदर इंजीनियरिंग होते हैं उनके कंपेयर में आप अच्छा खासा वहाँ से पैसा कमा सकते हैं। तो इस कोर्स के बारे में इस वीडियो में सारी जानकारी आपको देने वाला हूँ, तो आपको वीडियो को एंड तक देखना है। जो भी स्टूडेंट अपना अभी 12th कर रहे हैं, अगर आप मैथ स्ट्रीम से हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और जितने भी स्टूडेंट अभी अपना ग्रेजुएशन कर रहे हैं agriculture से, तो अगर आपको पीजी करना है Dairy technology में, तो उनके लिए भी वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें मैं आपको इसमें एडमिशन कैसे मिलने वाला है और यहाँ पे आपको कौन-कौन सी जॉब प्रोफाइल रहने वाली है और कहाँ-कहाँ आप जॉब कर सकते हैं, कौन-कौन सी प्राइवेट सेक्टर हैं इंडिया में और आपकी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए इसमें एडमिशन लेने के लिए। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक देखना। और जितने लोग भी चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम इस कोर्स का इंट्रोडक्शन देख लेते हैं, what is dairy technology. तो यहाँ पे छोटा सा डिफिनेशन लिखा गया है, Dairy technology is engineering field that deals with the processing of milk and its product. This field involve the use of technology to make the dairy products and processing more advance and high tech and useful. तो जितने भी स्टूडेंट हैं अपना ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, तो आपके लिए बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज अवेलेबल हैं। अगर आपको 12th के बाद बीटेक करना है तो फिर भी आपको बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ आपको मिलती हैं इंडिया में, उसमें एडमिशन ले सकते हैं। अभी बीएससी की बात करें तो बीएससी में उतने ज़्यादा पॉपुलर नहीं है, मैक्सिमम स्टूडेंट बीटेक में ही एडमिशन लेते हैं, ठीक है। अगर बीटेक करने के बाद आप एमटेक भी कर सकते हैं, अपना पीजी वगैरह करना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत सारे कॉलेजेस अवेलेबल हैं इंडिया में टॉप के। और इसके अगर आप पॉपुलर कोर्सेज़ के बारे में बात करें तो सबसे पहले आपको डिप्लोमा बता देता हूँ। तो 12th के बाद ये कोर्सेज स्टार्ट होते हैं। सबसे पहला जो कोर्स है Indian dairy diploma in dairy technology. तो ये आईडीडी का जो कोर्स है आपका टू ईयर का होता है। तो जो भी स्टूडेंट 12th में अपना मैथ लिए हैं और डेयरी में अपना करियर बनाना चाहते हैं आगे चल के, तो आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। नहीं तो उसके अलावा आपके लिए तीन साल का ये कोर्स मिलते हैं। तीन साल के लिए ये दोनों course, diploma in dairy engineering and diploma in dairy technology, D D E and D D T. ये आपका पॉलिटेक्निक टाइप का कोर्स होता है तीन साल के लिए, आप इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं।
तो आगे बढ़ते हैं, अब देख लेते हैं यूजी करने के लिए अगर आपको बीटेक करना है, चार साल का यूजी का कोर्स करना है तो आप तो आप B.tech in dairy technology admission ले सकते हैं और जितने भी बीएससी के कॉलेज हैं वहाँ पे भी एडमिशन ले सकते हैं। उसके बाद अगर आपको पीजी में एडमिशन लेना है और आपको यूजी के बाद अपनी प्रोफाइल को और अच्छा बनाना है और आपको थोड़ा बहुत और experience चाहिए तो आप B.tech in dairy technology के बाद MTech in dairy technology कर सकते हैं, एमटेक इन डेयरी इंजीनियरिंग कर सकते हैं, एमटेक इन डेयरी केमिस्ट्री कर सकते हैं, एमटेक इन डेयरी माइक्रोबायोलॉजी कर सकते हैं। तो ये चार जो पॉपुलर कोर्सेज हैं उसमें भी आप एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। तो अब इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात कर लेते हैं। तो यूजी के लिए बात करें तो आपका 12th होना चाहिए और ये याद रखना आपको पीसीएम ग्रुप से आपका होना चाहिए, ठीक है। जो भी स्टूडेंट फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स से अपना 12th कर रहे हैं और आपके 12th में मिनिमम 50% मार्क्स होने चाहिए, तब जाके आप कुछ एग्ज़ाम्स होते हैं इसके लिए, जिसमें आपका सबसे पॉपुलर एग्ज़ाम है ICAR का, उसके थ्रू आप इंडिया में जितने भी टॉप की यूनिवर्सिटीज़ हैं उसमें आप एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। और पीजी कोर्सेज़ का भी सेम है, आपके पास जो भी बीटेक की डिग्री है उसमें Dairy technology होना चाहिए। अगर आप bsc agriculture से किए हैं तो उसके बाद भी आप Dairy technology में कर सकते हैं, क्योंकि पीजी का जो कोर्स होता है पर्सनली कुछ सब्जेक्ट होते हैं तो उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं Dairy technology में जो सब्जेक्ट होता है। तो आप बीटेक Dairy technology से किए हैं तो आप पीजी कर सकते हैं। ICAR-UG के एग्ज़ाम के थ्रू जितने भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटीज़ हैं इंडिया में उसमें आप एडमिशन ले सकते हैं। तो अब एडमिशन प्रोसेस की बात करें तो जितने भी यूजी कोर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं आपको ICAR-UG का एग्ज़ाम देना पड़ेगा, ए आई डबल ई ए जो हर साल एनटीए के थ्रू कंडक्ट कराया जाता है। तो 12th के बाद आप इस एग्ज़ाम में अपीयर हो सकते हैं। इसमें आपको अच्छे खासे रैंक लाने पड़ेगी, तब जाके आप ये जो नीचे देख रहे हैं टॉप की इंस्टीट्यूट उसमें आपको एडमिशन मिल सकता है। तो ये जो आप चार इंस्टीट्यूट देख रहे हैं, अगर आपको इसमें एडमिशन मिल गया तो आपको जॉब की टेंशन नहीं लेनी है। आपको आसानी से अच्छे जो टॉप के प्राइवेट लिमिटेड कंपनियां हैं, जैसे आपका अमूल हो गया, मदर डेयरी हो, उसमें आपका आराम से प्लेसमेंट लग सकता है। तो आगे बात कर लेते हैं इसके कैरियर एंड जॉब प्रोफाइल के बारे में। तो कैरियर भाई आपका बहुत ही ब्राइट होने वाला है। जो भी स्टूडेंट यूजी करके निकलते हैं आपको आसानी से Jobs वगैरह लग जाती है, इसकी आपको कोई टेंशन नहीं लेना है। तो अगर आपने टॉप की जो इंस्टीट्यूट हैं उनसे अपना ग्रेजुएशन कर लिया है तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो कि इंडिया के कोऑपरेटिव एंड प्राइवेट लिमिटेड कंपनियां हैं, अमूल हो गया, मदर डेयरी हो गया, नेस्ले हो गया, वादीलाल हो गया, रिलायंस, मेट्रो डेयरी, तो इन सभी कंपनियों में आराम से आपका रिक्रूटमेंट हो सकता है। स्टार्टिंग में आपकी सैलरी थोड़ी कम रहती है, अगर आपके पास experience वगैरह हो जाता है तो आपकी सैलरी लाखों में भी जा सकती है। जॉब प्रोफाइल में आपको ये सब चीज़ें मिलने वाली हैं, जैसे आप डेयरी टेक्नोलॉजिस्ट बन सकते हैं, डेयरी साइंटिस्ट बन सकते हैं, डेयरी मैनेजर बन सकते हैं, डेयरी प्रोडक्शन मैनेजर बन सकते हैं, क्वालिटी कंट्रोल मैनेजर बन सकते हैं। तो आपको इसमें पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर दोनों में जॉब करने का मौका मिलता है। अगर आपको प्राइवेट Jobs नहीं करना है, उसके अलावा भी आप अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पे डेयरी का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं अगर आपके पास ज़मीन है कुछ।
आपको पता होगा कि इंडिया में इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन की वजह से दूध का जो है खपत बहुत ही ज़्यादा है। तो अगर आप छोटा सा भी डेयरी फार्मिंग करते हैं, किसी भी जगह पे करते हैं, तो वहाँ से भी अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हैं। तो आप खुद से अपना कोई बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, आप मैन्युफैक्चरिंग फर्म बना सकते हैं, milk production processing dairy unit बना सकते हैं। आप आप किसी आइसक्रीम का यूनिट खोलना चाहते हैं तो वो भी खोल सकते हैं, वहाँ से आप सेल कर सकते हैं। तो इसमें आपको यार टेंशन नहीं लेना, अगर आप यहाँ से थोड़ा बहुत जानकारी ले लिए हैं तो आपको पैसे की कमी नहीं होने वाली। आप कहीं भी छोटा सा भी यूनिट लगाते हैं अपना डेयरी का भी, तो वहाँ से भी अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। तो अब मेन चीज़ पे ही आ जाते हैं, आपकी सैलरी के बारे में बात कर लेते हैं। तो जितने भी स्टूडेंट अपीयरिंग में प्लेसमेंट पाते हैं, जो भी यूजी से अपना बीटेक करके निकलते हैं, आपको पंद्रह हज़ार से लेकर पैंतीस हज़ार रुपये पर मंथ की सैलरी मिलती है, जो भी फ्रेशर होते हैं। अगर आपके पास दो तीन साल का experience हो जाता है तो आपकी सैलरी जो है चालीस हज़ार से लेकर दो लाख तक भी जा सकती है पर मंथ की। तो स्टार्टिंग में जो भी कंपनी आपको लेके जाती है वहाँ पे काम करना, जितनी सैलरी दे रही हैं वहाँ से अच्छा खासा information लेना, जानकारी लेना, वहाँ से थोड़ा बहुत experience लेके आप बड़े बड़े जो कंपनी हैं, नेस्ले, मदर डेयरी, अमूल की कंपनियाँ हैं, वहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आपका वहाँ पे पोस्टिंग हो गया तो आपको पैसे की टेंशन नहीं लेनी, आपको वहाँ पे अच्छा खासा पैसा पे कर देंगे। तो ये था वीडियो आपका Dairy technology के बारे में। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और जो भी लोग नए हैं चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपको कोई भी डाउट रह गया, आपको कोई क्वेश्चन पूछना तो हमें आप Instagram पे मैसेज कर सकते हैं डायरेक्टली। technovimal नाम का हमारा हैंडल है, वहाँ पे जाके मैसेज वगैरह कर देना जो भी आपके पास डाउट है। तो thanks for watching this video, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।